Hey everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे जो जनवरी में होने वाले एग्ज़ाम थे उनके एग्ज़ाम जो पोस्टपोन कर दिया गया था उनका एग्ज़ाम कब होगी और EXAM होंगे या नहीं होंगे उसके बारे में जानेंगे। और उसके बाद जानेंगे कि जून जुलाई सेशन वाले का असाइनमेंट जो है कब से सबमिट होना स्टार्ट होगी। और उसके बाद जानेंगे जो जनवरी में होने वाले एग्ज़ाम थे उसको पोस्टपोन कर दिया गया था, उनके एग्ज़ाम अगर दोबारा से हो तो क्या उनके एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप दोबारा से फिलअप करना पड़ेगा, क्या उनको दोबारा से फ़ीस देनी पड़ेगी, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। आप लोग बने रहिए। चलिए हम लोग जान समझते हैं पहले कि एग्ज़ाम कब होगी, होगी भी या नहीं होगी। सबसे पहले हम लोग जानते हैं जून जुलाई सेशन वालों का। जून जुलाई सेशन वाले जो थे जिनके एग्ज़ाम 2021 में मतलब 2021 में जून जुलाई में सेकेंड ईयर के होने वाले थे, जो कि नहीं हो पाया और जो कि जनवरी वाले सेशन में 20 जनवरी से कंडक्ट कराया गया था, फिर भी 20 जनवरी से भी नहीं हुआ। उनका देखा जाए तो ऑलरेडी सिक्स मंथ बैक है और फिर से पोस्टपोन करके फिर से बैक करने के मतलब उसके भी उसका टाइम लॉस करने के लिए हो रहा है। तो जून जुलाई सेशन वाले का उम्मीद था उसको प्रमोशन मिल सकता है। ऐसा नहीं कह सकता हूँ कि प्रमोशन मिल ही गया, मतलब प्रमोशन में होने की चांसेस है जून जुलाई सेशन वाले को, लेकिन आप इस भरोसे में ना रहे कि प्रमोशन देगी। आप प्रिपरेशन करते रहिए। यदि आप प्रिपरेशन जारी रखते हैं तो नोटिफिकेशन आएगी तो आप उस समय रिवीजन करके आप एग्जाम दे सकते हो और बेहतरीन कर सकते हो। इसलिए जून जुलाई सेशन वाले आप थोड़ा थोड़ा पढ़ाई करते रहिए, सेकेंड ईयर के भी और थर्ड ईयर के भी आप सब कुछ असाइनमेंट बनाइए, इसको प्रिपरेशन कीजिए। कोई भी कोर्स के हो, कोई भी सेशन के हो, मतलब कोई सेशन जून जुलाई सेशन वाले को बोल रहे हैं, कोई भी कोर्स के हो। बहुत सारे कमेंट करते हैं कि सर ये कोर्स के, ये कोर्स के, देखिए सबके साथ ही चलता है, कोई कोर्स के अलग से कोई नोटिफिकेशन नहीं निकालती है इग्नू और ना ही कोई अलग सा एग्ज़ाम लेती है। सबके लिए एक समान नोटिफिकेशन आती है। इसलिए चाहे आप कोई भी कोर्स के हो, सबके लिए ही नोटिफिकेशन है। I hope कि आप जून जुलाई सेशन वाले समझ गए होंगे। और बात रही दिसंबर सेशन वाले का, देखिए दिसंबर सेशन वाले का एग्ज़ाम होने के चांसेस 80% प्लस है। क्यों? क्योंकि देखिए आप ही जून जुलाई सेशन जो 2021 में सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम होने वाले थे उनके एग्ज़ाम जून जुलाई में ना होके दिसंबर में कंडक्ट कराया गया था, यानी कि जो 20 जनवरी से होने वाली थी। तो आपका भी यदि दिसंबर में ना हुआ तो जून जुलाई में ले सकती है, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली इग्नू को और ना ही आपको होनी चाहिए। क्लियर? आपके ज़्यादा से ज़्यादा सिक्स मंथ ही मतलब अभी लॉस जाएगा, आपको मतलब दिक्कत नहीं है ज़्यादा। इसलिए दिसंबर वाले सेशन जो भी हैं आपके एग्ज़ाम 80% प्लस होने के चांसेस है। इसलिए आप अभी रेगुलरली में पढ़ाई करते रहिए, पढ़ाई में कतई ना करें। क्लियर? इस तरह से जून और जुलाई दोनों सेशन वाले थोड़ा थोड़ा पढ़ते, जून वाले आप थर्ड भी लेकर चलिए और सेकंड को भी लेकर चलिए। क्लियर? ये और थर्ड ईयर वाले को आप चाहोगे तो जून जुलाई में थर्ड के एग्ज़ाम दे सकते हो, यानी कि जब अगर सेकेंड ईयर के प्रमोट कर दिया गया तो। क्लियर। और दिसंबर सेशन वाले का तो अभी सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम होंगे, और फर्स्ट ईयर वाले जो भी हैं, जो मतलब जिनको प्रमोट कर दिया गया था 2021 वाले में, तो उनका एग्ज़ाम जो है फिर जून जुलाई में सेकेंड ईयर का होगी। और क्लियर। और इस तरह से आपके एग्ज़ाम के बारे में हम कंफर्म कंप्लीट कर दिए कि होगी या नहीं होगी और कब हो सकती है, कब हो सकती है। देखिए मार्च, लास्ट मार्च तक उम्मीद तो रखा गया है, यदि नहीं हो पाया तो जून जुलाई में हंड्रेड परसेंट हो गई। क्लियर। मार्च अप्रैल, क्लियर, मार्च अप्रैल में अगर नहीं हुई तो आपके हंड्रेड परसेंट जून जुलाई में होगी। ओके, उसके बाद ये तो हो रहा एग्ज़ाम के बारे में। अब हम लोग जानते हैं कि असाइनमेंट कब से सबमिट करना होगा। देखिए हर साल, हर साल, हर ईयर जून जुलाई सेशन को मार्च, मिड मार्च या लास्ट मार्च से स्टार्ट हो जाती है सबमिशन, असाइनमेंट सबमिशन का। क्लियर। आप भी मार्च में स्टार्ट, आपकी भी मार्च में स्टार्ट हो जाएगी असाइनमेंट सबमिट होने के लिए। क्लियर। उसके बाद बात रही एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप के। देखिए एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप, यदि आपके एग्ज़ाम जो जनवरी में होने वाले थे और या उसको प्रमोट ना करके आपके, आपके एग्ज़ाम लेंगे तो आपके एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप दोबारा से फी फिलअप करना होगा, लेकिन फ़ी दोबारा नहीं लगेगी, आपके फ़ी एडजस्ट कर दी जाएगी, लेकिन दोबारा फिलअप करना पड़ेगा। इसमें पिछले बार बहुत सारे स्टूडेंट ने ऐसा गलती कर चुका है और लेट फ़ी दे के किया है मेरे द्वारा ही, इसलिए आप लोग पहले ही सतर्क रहिए। यदि आपके एग्जाम होंगे तो दोबारा से फॉर्म फिलअप करना ही पड़ेगा। इसलिए मैं इससे पहले वाले वीडियो में भी मैंने बताया था और इस वाले वीडियो में भी बता रहा हूँ, ताकि वो वाले वीडियो जो नहीं देखे थे ये वाले वीडियो देखेंगे। इसलिए आप लोग समझ जान जाइए कि आपके फॉर्म फिलअप होंगे, चाहे आपके एग्ज़ाम प्रमोट कर दिए जाएंगे, प्रमोट कर दिए जाएंगे तो नेक्स्ट ईयर में तो आपके फॉर्म फिलअप करेंगे। क्लियर। उसके बाद यदि आपके एग्ज़ाम जनवरी में जो होने वाली थी उनका एग्ज़ाम अगर मार्च में ले ले, अप्रैल में ले ले या जून जुलाई में ही ले ले, तो आपके एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप दोबारा से फिलअप करना पड़ेगा, फ़ी नहीं लगेगी दोबारा। क्लियर। तो इस तरह से फ़ी के बारे में भी समझ में आ गया होगा। एग्ज़ाम या तो मार्च अप्रैल में अगर हुआ तो हुआ, नहीं तो जून जुलाई में हंड्रेड परसेंट होगी। उसके बाद असाइनमेंट सबमिशन जो है मार्च से स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद फ़ी यानी एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप दोबारा से करना पड़ेगा यदि एग्ज़ाम हुआ तो। क्लियर। इस तरह से हम लोग इस वीडियो के माध्यम से तीनों बारे में महत्वपूर्ण जो होती है एग्ज़ाम, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में हम लोग समझें। I hope कि इसके बारे में आप समझ गए होंगे और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। जो भी नोटिफिकेशन आती है इग्नू के द्वारा आप सबों तक जाएगी, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन आती है आप तक पहुँचे। क्लियर।
और चलिए अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी समझ जाए और वे भी पहले समझ जान जाए कि एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप दोबारा से करना पड़ेगा। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग। Thank you so much everyone.